अगर आप हमारे यूटूब चेनल पर नए हैं तो आप हमारे यूटूब चेनल को जरूर सस्क्राइब करें और वेल आइकान को जरूर प्रेस करें क्योंकि यह वीडियो आपके लिए और आपके दोस्तों गली बहुत ही अधिक उप्योगी होने वाला है मैं इस वीडियो में आपको एगरी कल्चर में अपना फ्यूचर कैसे बनाएं इससे रिलेटेड फूल इनफॉर्मेशन देने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टुडेंट ऐसे होते हैं जिने 10th क्लास या फिर 12th क्लास के बाद सही गाइडलाइन नहीं मिलने के कारण वह अपना सही डिसिजन नहीं ले पाते और अपने फ्यूचर को प्रॉब्लम में डाल लेते हैं तो आज हम एगरी कल्चर में अपना फ्यूचर कैसे बनाएं इस पर आपको स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक पूरी फूल इन्फॉर्मेशन देने वाल है यह वीडियो आपको बहुत ही महतुपूर्ण साबित होने वाली है अगर आपको यह वीडियो पशंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और इसे रिलेटेड आपको जो भी वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं कि हम एकरी कल्चर में अपना फ्यूचर कैसे बना सकते हैं तो सबसे पहले जिन इस्टुड़न को एकरी कल्चर में इंट्रेस्ट है वो अपने एकरी कल्चर में कुछ करना चाहते हैं या मेट्स साइंस से भी कर सकते हैं 12th के साथ साथ ही वह एग्रिकल्चर रिलेटेड इंटरेस एक्जाम के तैयारी भी बहुत सारी कोचिंग के द्वारा भी कर सकते हैं इसके बाद 12th एक्जाम जैसा कि उन्होंने उत्तिर न कर लिया वो चाहे एग्रिकल्चर से हो या मेट्स से हो या बायोलोजी से हो तो हमारे MP में PAT, ICR, BHU और SETS यहाँ जो PAT होता है यहाँ इस्टेट लेवल के एक्जाम होता है जो प्री एग्रिकल्चर टेस्ट के द्वारा कंड़क्ट कराया जाता है ICR, Indian Council of Agriculture Research यह भी एक सेंट्रल लेवल के एक्जाम होता है जो आज लास्ट इयर से जो NTA से कंड़क्ट करा रहा है National Testing Agency, BHU यह भी नेशनल लेवल का एक एक्जाम होता है जिसे BHU, बनारास हिंदी उनिवर्सिट्री, खुद ही कंड़क्ट कराती है अगला है SETS, यह सेम हिंगी पॉटम युनिवर्सिटी, Agriculture, Technology and Science यहाँ भी नेशनल लेवल के एक्जाम होता है इसे भी स्वेम युनिवर्सिटी खुद कंड़क्ट कराती है इन सभी परिक्चाओं में, यह सभी परिक्चाओं में चैन करने के बाद आप BSC Agriculture, BSC Horticulture, BSC Forestry या फिर BSC Sericulture या Dairy Technology इन सब विशेयों में अपना इसनातक कर सकते हैं पोस्ट अंडर वेजोशन कर सकते हैं यहाँ जो होता है, चार वर्सका पाठे कराम होता है इसके बाद अधिक से अधिक आप लोग जॉब के लिए एपलाई भी कर सकते हैं अगर आपको जॉब नहीं करना है, आगे आपको और पढ़ाई करनी है तो आप पोस्ट ग्रेजोशन के तयारी कर सकते हैं जिनके लिए भी बहुत सारे इंट्रेंस एक्जाम कंड़क्ट कराया जाते हैं जैसे के जे आरेफ, बीएचू, जे एनकेवी, सैट्स, यूपिकेटेड यहाँ सभी पोस्ट ग्रेजोशन के लिए इंट्रेंस एक्जाम हैं इनको fight करने के बाद, इनको crack करने के बाद आप MSC, agriculture, जो की बहुत सारे subject से की जाती है जिनका duration दो year का होता है, इसे आप कर सकते हैं इसके बाद आप बहुत सारे job के लिए आसानी से apply कर सकते हैं बहुत अच्छा अपना future बना सकते हैं इसके आगे भी अगर आपके study करनी है MSC के बाद, तो आप senior research में जा सकते हैं senior research के exam देने के बाद, जो SRF होता है SRF के बाद आप लोग PhD कर सकते हैं, scientist बन सकते हैं और भी इसके बाद बहुत सारी job होती है तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, thank you so much